अगामे बुद्वार से आरम हो रहे ही पवित्र चेत्र नवरात्रों को लेकर मावैशन देवी के भवन में धाई से तीन लाग के करीब शधालू के आने की उम्मीद है वैसे भी वर्तमान में 25,000 से 30,000 शधालों रोजाना मावैशन देवी के दर्शनों के लिए अधार शविर कट्रा पहांच रहे है परन्तु नवरात्रों में और साथा शधालों के आने की उम्मीद है बीते वर्ष 2022 में पवित्र चैतर नवरात्रों में करीब धाई लाग शधालों मावैशन देवी के दर्बार पहांच थे पवित्र नवरात्रों में मावैशन देवी की यात्रा करने वाले शधालों को व्रथ संबंदी फलाहार को लेकर परेशान ना होना पड़े जिसको लेकर एक और जहां आधार शिविर कट्रा में होटल के साथ ही धरमशाला धाबा अर्द आधी पर व्रत संभंधी फलाहार उपलप्थ होगा वही मावाईशुदेवी भवन के साथ ही सभी मार्गों पर बोड के भोजनालों के साथ ही जलपान केंद्रों में व्रत संभंधी फलाहार उपलप्थ होगा जिसको लेकर श्राइन बोड द्वारा विशेश विवस्ता की गई है झाल